जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, ग्रहों में जीवों की उत्पत्ति के कारक शुक्र ग्रह 9 सितंबर की रात्रि में सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में प्रवेश कर रहे हैं और 4 अक्टूबर तक कन्या राशि में ही रहने वाले हैं। कन्या राशि में शुक्र ग्रह को नीच का माना जाता है। शुक्र ग्रह हमारी कुंडली में विलासिता संबंधित सुखों के कारक ग्रह माने जाते हैं। मनोरंजन के क्षेत्र से, एक्टिंग से, शुभता, अशुभता, सौंदर्य से दाम्पत्य जीवन के भी कारक ग्रह ही शुक्र ग्रह माने जाते हैं। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं मीन राशि के लिए। शुक्र का ये गोचर मीन राशि के लोगों के लिए कैसा परिवर्तन उनके जीवन में लेकर आया है। शुक्र आपकी जन्म पत्रिका से सातवें घर में गोचर करेगा। सातवां घर जो होता है वो जीवन साथी की स्थिति को दर्शाता है, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में बताता है। तो शुक्र के इस गोचर से आपको संभल कर रहने की आवश्यकता होगी। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। आपको थोड़े धैर्य और समझदारी से काम लेना है तो आप हर चीज़ को आसानी से काबू कर सकते हैं, हर चीज़ को आसानी से आप निपटा सकते हैं। चीज़ें आपके लिए आसान बन जाएंगी अगर आप धैर्य से और समझदारी से काम लेते हैं। जीवन साथी की सेहत का भी आपको इस समय विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा। कोई सेहत संबंधी परेशानी इस समय उनको परेशान कर सकती है। अविवाहित प्रेमी जातकों के लिए ये समय अच्छा नहीं रहने के आसार हैं। इस समय आपको कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने में कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। आप यदि इस समय लंबी दूरी की यात्रा की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको अभी इस समय बचना चाहिए। अगर बहुत ज़रूरी है तो ही आप उस यात्रा पर जाएं। शुक्र के इस गोचर से शुभ फलों की प्राप्ति और अशुभ फलों के प्रभाव से बचने के लिए आपको अपने माता पिता का आशीर्वाद जरूर लें। किसी भी कार्य के लिए जाएं तो माता पिता का आशीर्वाद लें। जब भी घर से निकलें तो उनके पैर छूकर ही निकलें तो आपके ऊपर इन प्रभावों का असर कम रहेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।